Hello everyone, welcome back to my channel, myself Gaurav Sharma. और आज आपके साथ में एक SHORT TRICK डिस्कस करने वाला हूं जिससे आप इजीली किसी गिवन मॉलिक्यूल की hybridization, number of lone pairs and bond pair को कैलकुलेट कर पाएंगे। तो देखिए, आपके जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं, ऐसे आपका नेट हो गया, GATE, I I T JAM, NEET, I I T G, ये सब जो एग्ज़ाम होते हैं उसमें hybridization से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और जो आपके इलेवन ट्वेल्थ के बोर्ड के एग्ज़ाम होते हैं या फिर टेंथ का एग्ज़ाम होता है और जो कॉलेज के exam B S C M S C के होते हैं, उसमें अक्सर इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे SHORT TRICK डिस्कस कर लेते हैं, आप इससे ईजिली गिवन मॉलिक्यूल की hybridization को कैलकुलेट कर पाएंगे। तो देखिए, यहाँ पे हमने कुछ ग्रुप्स लिखे हैं, ये ग्रुप पी ब्लॉक के हैं, ग्रुप 14, 15, 16, 17 एंड 18। और अगर हम इनकी वैलेंसीज़ की बात करें तो कार्बन फैमिली की वैलेंसी 4 होती है, नाइट्रोजन फैमिली की वैलेंसी 5 और यहाँ पे ऑक्सीजन फैमिली की 6 वैलेंसी होती है और फ्लोरीन वालों की 7 होती है। अगर हम बात करें ग्रुप 18 में, तो ग्रुप 18 में सिर्फ जीनोन एक ऐसा एलिमेंट है जो बहुत सारे कंपाउंड्स बनाता है। तो देखिए, आपने करना क्या है, हमें टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन किसी गिवन मॉलिक्यूल के पहले काउंट कर लेने हैं। उसके बाद अगर वे वैलेंस इलेक्ट्रॉन 2 से 8 के बीच में आएंगे तो हम 2 से इसको डिवाइड करेंगे। अगर आपके वैलेंस इलेक्ट्रॉन 9 से 56 के बीच में आते हैं तब उसको आप 8 से डिवाइड करेंगे। और अगर आपके वैलेंस इलेक्ट्रॉन 56 से ज़्यादा आते हैं तो आप उसको 18 से डिवाइड करेंगे। डिवाइड करने पर जो नंबर आपको मिलेगा वो ही hybridization होगी। तो चलिए इसको हम अप्लाई करके देखते हैं, कुछ एग्जांपल्स हम लेंगे और उनको हम सोल्व आउट करेंगे और आप इजीली इस hybridization को समझ पाएंगे, इस ट्रिक को भी आप इजीली समझ पाएंगे। तो चलिए कुछ एग्जांपल्स ले लेते हैं। चलिए अब हमने दो एग्जांपल आपके सामने ले लिए हैं, एन एच थ्री और वाटर, और इसको हम क्या करेंगे, SHORT TRICK से सोल्व आउट करेंगे। तो देखिए, सबसे पहला काम क्या करना होता है, हमको टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन काउंट करने होते हैं। तो जो नाइट्रोजन होता है उसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं आपके 5 और हाइड्रोजन के जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं वो 1 होते हैं, लेकिन यहाँ पे टोटल हाइड्रोजन 3 है तो हम इसको 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये टोटल आ जाएगा आपका 8। अगर हम SHORT TRICK से देखें, अगर आपके वैलेंस इलेक्ट्रॉन 8 तक आते हैं तो आपको उसे 2 से डिवाइड करना होता है। तो जैसे मैं इसको 2 से डिवाइड करूँगा तो यहाँ पे 4 आएगा। ये जो 4 है यही आपका क्या है, hybridization है। देखिए 4 का मतलब ये है कि इसके अंदर एक एस है और 3 पी ऑर्बिटल है, क्योंकि hybridization में मैक्सिमम एक एस ऑर्बिटल यूज़ हो सकता है और मैक्सिमम 3 पी ऑर्बिटल यूज़ हो सकते हैं। तो हमने मैक्सिमम एक एस ऑर्बिटल को रखा, फिर 3 हमारे पास बच गए तो हमने पी थ्री ले लिया। तो यहाँ पे hybridization आ गई आपकी एस पी थ्री। अगर हम बात करें नंबर ऑफ लोन पेयर की, तो आपने जो इसको कैलकुलेट करके जो वैल्यू आई है उसमें से माइनस कर देना है सराउंडिंग एटम को, और सराउंडिंग एटम आपके कितने हैं, 3 हैं। सराउंडिंग एटम वे एटम्स होते हैं जो सेंटर एटम से अटैच होते हैं। तो यहाँ पे नंबर ऑफ लोन पेयर कितना आ जाएगा, 1 आ जाएगा। और अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें अमोनिया की, तो कुछ इस तरह से इसका स्ट्रक्चर होता है और इसमें एक लोन पेयर इस तरह से प्रेजेंट होता है। तो आपको पता ही है एस पी थ्री hybridization अगर आती है तो इसका स्ट्रक्चर टेट्राहेड्रल हो जाता है। चलिए हम बात कर लेते हैं एच टू ओ की। और अगर हम एच टू ओ की बात करें तो जो ऑक्सीजन के वैलेंस इलेक्ट्रॉन है वो छः हैं, हाइड्रोजन का होता है एक, लेकिन टोटल हाइड्रोजन है दो, तो इसके टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे दो। जब इन दोनों को ऐड किया जाएगा तो हो जाएगा आठ, क्योंकि यहाँ पे जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है वो आठ तक हैं, तो किससे डिवाइड करेंगे, इसको टू से डिवाइड करेंगे। जैसे मैं टू से डिवाइड करूँगा तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा। फिर से वही कंसेप्ट, एक एस ऑर्बिटल और तीन ऑर्बिटल यूज़ होंगे, तो ये तो आगे इसकी hybridization. और अब हम बात कर लेते हैं कि इसके पास लोन पेयर कितने हैं, तो लोन पेयर कितने आएंगे, जो वैल्यू आपने कैलकुलेट की है फोर, उसमें से सराउंडिंग एटम को आप माइनस करेंगे तो ऑक्सीजन के साथ कितने सराउंडिंग एटम है दो, तो दो को मैंने किया माइनस, मेरे पास आया टू। तो एच टू के अंदर टू लोन पेयर होते हैं। तो अगर हम स्ट्रक्चर इसका देखें तो स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से होता है, इसमें दो लोन पेयर होते हैं और दो ही बॉन्ड पेयर होते हैं। तो ये थे हमारे दो example N H three and H two O. चलिए हम बात कर लेते हैं और एग्जांपल आपके साथ ले लेते हैं, जैसे कि पी सी एल फाइव हम ले लेते हैं। तो जो फॉस्फोरस है उसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो गए पाँच, क्लोरीन के वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो गए हमारे सात, और टोटल क्लोरीन है कितने पाँच, तो ये हो जाएंगे आपके थर्टी फाइव एंड फाइव, तो ये हो गए टोटल फोर्टी। अब देखिए जो आपके वैलेंस इलेक्ट्रॉन हैं वो एट से ज़्यादा हैं, इसलिए हम इसको डिवाइड करेंगे एट से। जब आपके वैलेंस इलेक्ट्रॉन आठ से ज़्यादा हों तब उसको किससे डिवाइड करेंगे, एट से। तो जैसे ही हम एट से डिवाइड करेंगे फोर्टी को तो हमारे पास क्या आएगा, हमारे पास पाँच आ जाएगा। अब यही आपकी hybridization है। देखिए हम एस ऑर्बिटल मैक्सिमम एक यूज़ कर सकते हैं, पी ऑर्बिटल मैक्सिमम तीन यूज़ कर सकते हैं, तो टोटल हो गया अभी चार, एक बचा हुआ है तो हम क्या ले लेंगे डी। तो यहाँ पे जो hybridization आएगी वो एस पी थ्री डी आएगी। अगर हम लोन पेयर की बात करें तो लोन पेयर जो हैं वो कितने आएंगे, जो कैलकुलेट किया अपने वैल्यू माइनस सराउंडिंग एटम कितने हैं पाँच, तो ये जीरो। इसके पास कोई भी लोन पेयर प्रेजेंट नहीं होता है, इसके पास सभी के सभी बॉन्ड पेयर प्रेजेंट होते हैं। स्ट्रक्चर की बात करें तो ये इसका स्ट्रक्चर होता है, this is the structure, और ये टी बी पी स्ट्रक्चर होता है। चलिए कुछ और एग्जांपल आपके साथ ले लेते हैं। जैसे हम बात कर लेते हैं एस एफ फोर की। एस एफ फोर की अगर हम बात करें तो जो सल्फर है उसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं छः और फ्लोरीन के वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं सात, और सात से मल्टीप्लाई करेंगे चार को क्योंकि यहाँ पे चार फ्लोरीन है। तो जब मैं इनको सोल आउट करूँगा तो मेरे पास आएगा थर्टी फोर, क्योंकि जो आपके थर्टी फोर हैं वो एट से ज़्यादा हैं, तो इसलिए हम क्या करेंगे, इसको डिवाइड करेंगे एट से। तो मैंने इसको क्या किया, एट से डिवाइड किया, एट से डिवाइड करने पर ये आ गया थर्टी टू। यहाँ पे अब टू बच गया और जो टू है वो एट से कम है, इसका मतलब जो अभी टू बचा है वो उसकी वैल्यू कितने से कम है, एट से कम है, इसलिए हम इसे टू से डिवाइड करेंगे। तो टू से डिवाइड करने पर आएगा एक और इन दोनों को हम कर लेंगे ऐड, तो ये आएगा आपका एस पी थ्री डी।
अगर मैं बात करूं यहाँ पे लोन पेयर कितने हैं, तो लोन पेयर क्या होता है, जो आपने टोटल कैलकुलेट किया है, टोटल कैलकुलेट किया है four and one five minus surrounding atom. तो यहाँ पे सराउंडिंग एटम कितने हैं, चार, तो यहाँ पे एक लोन पेयर आ जाएगा। तो जो आपका एस एफ फोर का स्ट्रक्चर होता है वो कुछ इस तरह से होता है, जिसमें एक लोन पेयर भी प्रेजेंट होता है। इसका जो ज्योमेट्री होती है वो तो टी बी पी होती है, लेकिन जो इसका शेप आता है वो आपका शीशो आता है। तो इस तरह से हम किसी गिवन मॉलिक्यूल की hybridization को ईजिली कैलकुलेट कर सकते हैं इस ट्रिक से। अगर आपको ये ट्रिक अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। So thank for watching, good luck.